दोस्तों, आज का जो एल जी टीवी का प्रॉब्लम लेकर आया हूँ चौदह इंच का, इसका जब मैं टीवी को पावर दूंगा, पावर देने के बाद हमारा इंडिकेटर ऑन हो जाता है। ऑन होने के बाद इसका जो स्टैंड बाई का जो इंडिकेटर है, इंडिकेटर ऑन होकर रह गया है। और उसके बाद मैं स्टैंड बाई से रिलीज कर दूंगा और रिलीज कर देने के बाद दोस्तों कैसे वाला पिक्चर आएगा देखिए। थोड़ी देर के बाद हमारा टीवी पे लाइट आ जाता है। लाइट आने के बाद दोस्तों देखिए ऐसे वाला प्रॉब्लम है जो हमारा white screen होके आ गया और हमारा retrace line कुछ लाइन आके आ गया है वाइट वाला। और तुरंत बाद दोस्तों ये टीवी ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। ऑफ होने के बाद टीवी स्टार्टिंग नहीं करता है। यही प्रॉब्लम लेके आया था कस्टमर और ये प्रॉब्लम को आज रिपेयर करेंगे। हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ILECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास एक चौदह इंच का टीवी है एलजी कंपनी का। इस कंपनी का जो इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है वो देखेंगे। और उससे पहले दोस्तों कहूँगा मेरा चैनल को जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मैं इसका प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं टीवी को पावर देगा, पावर देने के बाद हमारा जो पावर इंडिकेटर होता है, पावर इंडिकेटर जल रहा है और जलने के बाद मैं स्टैंड बाई से रिलीज कर दूंगा और लाइट डिम हो गया है। और होने के बाद दोस्तों टीवी पे कैसे वाला पिक्चर है वो चेक करेंगे। दोस्तों देखिए हमारा ये वाला रिटेस वाला लाइन आ रहा है हमारे टीवी स्क्रीन पे और जो पिक्चर आना चाहिए वो नहीं है और वाइट होके पूरी स्क्रीन पे वाइट वाला लाइट आ रहा है। और तुरंत बाद दोस्तों क्या होता है, हमारा टीवी का जो पिक्चर है, लाइट है, वो बंद हो जाता है और स्टैंड बाई का लाइट फिर से ग्लो करने लगता है। देखिए एक ग्लो कर रहा है, मतलब दोस्तों स्टैंड बाई मोड पे फिर से चला गया। और ये प्रॉब्लम को रिपेयर करने के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा वो उसको, उसके लिए मैं ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। जो नया टेक्नीशियन है उसके लिए बहुत ज़्यादा कार्य, काम के काम करने के लिए आसान हो जाएगा। और ये वाला प्रॉब्लम कैसे आता है, कहाँ से आता है, वो देखने के लिए पहले टीवी को ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद पता चलेगा कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है। उससे पहले एक बार बता दूँ दोस्तों, हमारा जो आरजीबी का जो वोल्टेज होता है, आरजीबी का वोल्टेज जो हमारा ईएसटी से निकल के आता है 200 वोल्ट 180 वोल्ट जो होता है, वो वाला वोल्टेज जाके हमारा आरजीबी को कंट्रोल करता है वोल्टेज देके। वो वाला वोल्टेज कम हो जाएगा या बंद हो जाएगा तो ये वाला प्रॉब्लम देता है। इसीलिए दोस्तों पहले टीवी को खोलूँगा, खोलने के बाद उसका वोल्टेज चेक कर लूँगा। चेक करने के बाद पता चल जाएगा हमारा प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा है। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को पहले खोल लेता हूँ। दोस्तों मैं टीवी को खोल चुका हूँ। खोलने के बाद ये रहा हमारा चौदह इंच का जो ट्यूब है और इसका योक कॉयल और ये रहा बेस पीसीबी, ये रहा आज का मेन पीसीबी। दोस्तों एलजी का ये मेन पीसीबी है और आज का जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो हमारा आ रहा है ये मेन पीसीबी से।
क्योंकि दोस्तों जो हमारे ईएसटी से वोल्टेज निकलता है, इस पे जो हमारा 200 वोल्ट निकलता है, इस पे एक कैपेसिटर लगाया हुआ है। देखिए ये 4.7 यूएफ का 250 वोल्ट का कैपेसिटर लगाया हुआ है। इससे थ्रू हमारा ये वाला जो बेस पीसीबी है, बेस पीसीबी को हमारा वोल्टेज भेजता है। ये देखिए इस पे कितना लिखा हुआ है, 200 वोल्ट। ये 200 वोल्ट लिखा हुआ है जो पॉइंट पे, इस पे वोल्टेज आएगा और आने के बाद ये आरजीबी का ट्रांजिस्टर हमारा वोल्टेज कंट्रोल करके हमारा पिक्चर को देगा और कैथोड को देगा देगा और देने के बाद हमारा पिक्चर आएगा। लेकिन दोस्तों इस पे थोड़ा सा भी वोल्टेज हमारा डिफरेंस हो जाएगा तो डिफरेंस थोड़ा सा नहीं, जो हमारा वोल्टेज नहीं बनेगा या हमारा फिफ्टी से वोल्टेज नीचे से आ जाएगा तो ये वाला प्रॉब्लम होता है। इसीलिए क्या करेंगे, पहले टीवी को पीसीबी को पलट लेंगे और पलटने के बाद दोस्तों पीसीबी को पलट लिया। पलटने के बाद मैं टीवी को पावर दूंगा। पावर देने के बाद हमारा पावर इंडिकेटर ग्लो कर रहा है, इसको स्टैंड बाई से रिलीज कर दूंगा। रिलीज कर दिया और रिलीज कर देने के बाद इसका वोल्टेज चेक करेंगे। जो हमारा इस पे वोल्टेज आना चाहिए 200 वोल्ट तक, इस पे आ रहा है 19 वोल्ट, 30 वोल्ट, इतना भी इतना वोल्टेज 30 वोल्ट तक आ रहा है। लेकिन तुरंत बाद टीवी स्टैंड बाई पे चला जाता है और हमारा लाइट ग्लो करने लगता है और हमारा पूरा सिस्टम बंद हो जाता है। यही प्रॉब्लम है। इसीलिए दोस्तों क्या करेंगे, इसका जो वोल्टेज बनता है, कहाँ से वोल्टेज बनता है वो देखना है। वो वोल्टेज वो सिस्टम को देखने के लिए क्या करना है, हमारा पावर सेक्शन से चेक करेंगे। पावर सेक्शन चेक चेक करेंगे कहाँ से, ये जो हमारा ईएसटी को वोल्टेज देता है, ईएसटी पे वोल्टेज आता है जो बी प्लस, ये बी प्लस पे वोल्टेज पहुंचता है। ये वाला वोल्टेज हमारा आता है पावर सेक्शन से। पावर सेक्शन से जो वोल्टेज निकल के आता है इस पे हमारा मिलेगा जो वोल्टेज, ये डायोड के थ्रू आता है और इस पे वोल्टेज मिलेगा हमारा 125 तक, 120 तक मिलेगा। इसीलिए क्या करेंगे, ये स्टैंड बाई से रिलीज करेंगे, फिर से एक बार स्टैंड बाई से रिलीज कर दिया और इसके चेक करेंगे वोल्टेज, तो इस पे हमारा 113 वोल्ट मिलेगा, मिल रहा है, मतलब 113 वोल्ट सही है। और उसके बाद तुरंत बाद चेक करेंगे इस पे वोल्टेज जो हमारा 19 वोल्ट बता रहा है। उसके बाद एक चेक करेंगे 14 वोल्ट प्लस और 14 वोल्ट माइनस। देखिए ये 14 वोल्ट माइनस नहीं दिखा, उससे पहले ये स्टैंड बाई पे चला गया। फिर से एक बार स्टैंड बाई से रिलीज करेंगे और रिलीज करने के बाद 14 वोल्ट माइनस भी चेक करेंगे, 14 वोल्ट माइनस मिल गया, मतलब सभी वोल्टेज तैयार हो रहा है। लेकिन इस पे जो 200 वोल्ट जो 180 तक मिलना चाहिए वो वाला वोल्टेज नहीं बन रहा है, इसीलिए ही प्रॉब्लम दे रहा है हमारा सिस्टम पे।
उसके लिए क्या करना है, हमारा वोल्टेज क्यों नहीं बन रहा है, थोड़ा सा तो वोल्टेज आ रहा है। थोड़ा सा वोल्टेज आने का मतलब क्या होता है, हमारा ईएसटी तो वोल्टेज बन का बना के दे रहा है, लेकिन इस पे जो कैपेसिटर लगाया हुआ है, जो फिल्टर करता है वोल्टेज को और वोल्टेज को बूस्ट करता है, थोड़ा सा वोल्टेज को स्टॉक करता है, वो वाला वोल्टेज को स्टॉक नहीं कर रहा है और हमारा फिल्टर भी नहीं हो रहा है, इसीलिए ये इस पर वोल्टेज स्टॉक नहीं है और इस पर 200 वोल्ट नहीं बन रहा है। एक चीज़ गौर कीजिए दोस्तों, मैं पीसीबी को फिर से पलट लिया और पलटने के बाद ये जो हमारा कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर का देखिए एक लेग हमारा काटा हुआ है, ये अंदर से डस्ट पर के रास्ट पर के काट चुका है और इसीलिए ही ये वाला पॉजिटिव वाला जो पॉइंट है, पॉजिटिव वाला पॉइंट हमारा ओपन हो चुका है। ओपन होने के कारण ही कैपेसिटर काम नहीं कर रहा है और इसीलिए ही हमारा जो वोल्टेज होना चाहिए था वो वाला वोल्टेज तैयार नहीं है। इसीलिए क्या करना है, ये वाला कैपेसिटर को चेंज करना है। लेकिन उससे पहले क्या करेंगे, एक कैपेसिटर लेंगे, ये वाला मैं कैपेसिटर लूँगा टेन यू एफ का ढाई सौ वोल्ट का, और इस पर कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट कर देने के बाद देखेंगे इस पर जो वोल्टेज बन नहीं बन रहा था वो वाला वोल्टेज बनता है कि नहीं। ठीक है, मैं इस पर कनेक्ट कर लेता हूँ। मैंने कैपेसिटर को कनेक्ट कर चुका हूँ और कनेक्ट करने के बाद फिर से एक बार पावर दूंगा। पावर देने के बाद पावर इंडिकेटर ऑन है, इसको स्टैंड बाई से रिलीज करूँगा। रिलीज कर देने के बाद इस पर फिर से एक बार चेक करेंगे, जो हमारा थर्टी वोल्ट तक आ रहा था वो वाला वोल्टेज आता है कि नहीं। इस पर देखिए 164 स्टैंड हो गया है और स्टैंड होने के मतलब इस पे भी हमारा 200 वोल्ट पे वोल्टेज मिलेगा, इस पे भी 140, 164 मिल रहा है। उसके बाद मैं पिक्चर पे चला जाऊंगा जो टीवी पे, ये देखिए हमारा ए भी लिखा आ रहा है, मतलब जो retrace screen white screen आ रहा था वो वाला प्रॉब्लम चला गया है और हमारा ए भी लिखा जो था ए भी लिखा आ गया है। देखिए हमारा ए भी लिखा जो प्रॉब्लम था ए भी लिखा आ गया है और जो प्रॉब्लम था सॉल्व हो चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो कैसे सॉल्व हुआ वो एक बार फिर से बता देता हूँ। जो हमारा पावर सेक्शन होता है, पावर सेक्शन से जो वोल्टेज निकलता है वन एट्टी, सॉरी दोस्तों वन ट्वेंटी वोल्ट, वो वोल्टेज हमारा बन रहा था। उसके बाद एक वोल्टेज बनता है हमारा 10.5 और एक वोल्टेज बनता है 15 वोल्ट जो साउंड सेक्शन के लिए दिया जाता है। लेकिन हमारा 10.5 भी बन रहा था और हमारा 15 वोल्ट भी बन रहा था और हमारा 110 वोल्ट 20 वोल्ट भी बन रहा था। लेकिन इस पे वोल्टेज बनने के बाद हमारे ईएसटी को तो सप्लाई जो दिया जाता है वो वाला सप्लाई भी इस पे बी प्लस पे आ गया था।
बी प्लस पे वोल्टेज पहुँचने के बाद दोस्तों हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन रनिंग होने के बाद, हॉरिजॉन्टल सेक्शन रनिंग होने के बाद हमारे ई पे तीन चार वोल्टेज बनता है। कैसे वोल्टेज बनता है? एक 200 वोल्ट बनता है, एक 14 वोल्ट प्लस बनता है, 14 वोल्ट माइनस बनता है और इस पे हीटर का भी वोल्टेज बनता है। लेकिन इस पे तो 14 वोल्ट प्लस 14 वोल्ट माइनस बन रहा था, हीटर का भी वोल्टेज बन रहा था, इसीलिए ये वाला जो हमारा हीटर है, हीटर ऑन हो गया था। और उसके बाद जो हमारा 200 वोल्ट का जो पॉइंट था, वो 200 वोल्ट का पॉइंट पे इस पे सिर्फ 30 वोल्ट तक मिल रहा था। वो 30 वोल्ट जो मिल रहा था वो हमारा ये जो जो काला जो ट्रांजिस्टर लगाया हुआ, हुआ है, इसको फिल्टरिंग क्या नहीं कर, वोल्टेज नहीं आने के कारण ही वो वाला white screen आ रहा था। इसीलिए मैंने जब चेक किया तो इस पे जब हमारा 200 वोल्ट नहीं बना तो मैंने देखा तो इसका कैपेसिटर ख़राब था। जो फिल्टरिंग कैपेसिटर और स्टॉक वोल्टेज को स्टॉक करता है जो कैपेसिटर था, वो वाला कैपेसिटर हमारा ख़राब था। इसीलिए नया वाला एक कैपेसिटर लिया, इसको पीछे साइड से ही कनेक्ट कर दिया। और कनेक्ट कर देने के बाद इस पे जो 30 वोल्ट मिल रहा था वो 30 वोल्ट मिलने लगा 166। वो वोल्टेज हमारा इस पे बी प्लस टू हंड्रेड वोल्ट पे आगे आने के बाद हमारा ये वाला ट्रांजिस्टर फिल्टरिंग करना शुरू कर दिया, कलर को फिल्टरिंग करना शुरू कर दिया। और फिल्टरिंग करने के बाद हमारे टीवी पे जो white screen था वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है और ये भी लिखा भी आ गया है, मतलब पिक्चर भी आ जाएगा हंड्रेड परसेंट। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।